महँगाई, बेरोजगारी, क्या अन्य मुद्दों पर राष्ट्रवाद, हिंदुत्व, हिंदू राष्ट्र सब पर हावी होगी? 24 में क्या देख रहे हैं आप विनोद जी, या पीएम की लोकप्रियता?
देखिए, नहीं, पीएम की लोकप्रियता तो एक बड़ा फैक्टर रहेगा ही रहेगा। जितने चुनाव अभी होने हैं और जो 24 तक होंगे उनमें नरेंद्र मोदी जी की लोकप्रियता का तो एक पैमाना रहेगा ही रहेगा।
तो इस लोकप्रियता की बिसात क्या है, किस चीज पर यह लोकप्रियता खड़ी है?
दो तीन कारण हैं उसके। पहली बिसात तो ये है कि विपक्ष के पास अभी कोई एक सर्वमान्य नेता नहीं है। अभी दिसंबर 2023 तक कोई उभर के आ जाए तो अलग बात है। एक तो ये जब सामने कोई बड़ा पहलवान नहीं है तो जाहिर है जो पहलवान है वो अपने आप में आगे रहता है। दूसरी बात ये है कि नौ साल का जो कार्यकाल उनका है मोदी जी का, उनके अपने कामकाज की जो उपलब्धियाँ हैं या जो भी उनकी योजनाएँ हैं जो है वो हैं उनके सामने। भले अब विपक्ष उसमें जैसे अब घनश्याम जी ने बहुत आंकड़े दिए और बताया कि कैसी असफलताएँ रही हैं, राहुल गांधी जी बोल रहे हैं वो अपने तरीके से, अब वो कितना नैरेटिव ले जाते हैं लोगों के बीच तक, ये इनकी कार्यकुशलता पर निर्भर करेगा विपक्ष की। लेकिन अभी आज की तारीख में जो आपका सर्वे दिखा रहा है वो स्थिति वही है। अभी भारतीय जनता पार्टी विपक्ष की तुलना में काफी आगे है। अब वो पाँच सीट आगे है, तीन सौ सात से दो सौ अट्ठानवे, लेकिन अभी जो आज की तारीख है, लेकिन एक साल के अंदर क्या नैरेटिव बनता है देखिए, हमेशा जो है चुनाव से, लोकसभा चुनाव से चार महीने पहले स्थिति साफ होना शुरू होती है कि मुकाबला कैसा होगा। इसलिए अभी बहुत जल्दी है। अभी त्रिपुरा के चुनाव कल हुए हैं और उसके बाद दिसंबर तक आठ नौ राज्यों के चुनाव हो जाएँगे। इनमें विपक्ष का क्या परफॉर्मेंस रहता है, विपक्ष मतलब कांग्रेस का क्या रहता है, क्योंकि बाकी दल तो है नहीं इन चुनावों में, उस पर भी ये जो अट्ठाईस उनतीस परसेंट वोट कांग्रेस का है और सीटें, अगर परफॉर्मेंस अच्छा रहा कांग्रेस का तो इसमें इजाफा हो सकता है। अगर परफॉर्मेंस अपेक्षा जैसा कि अपेक्षा वैसा नहीं रहा तो ये नीचे भी आ सकते हैं। तो इस पर बहुत कुछ निर्भर करेगा अभी।
ठीक है, इस पर लौटेंगे क्योंकि कई लोग मानते हैं राज्यसभा और लोकसभा में चुनाव का पैटर्न अलग होता है। सुधांशु जी, सबकी बातों का जवाब, हाँ, सब बातों का जवाब दीजिए।
लेकिन मनोबल और परसेप्शन का फर्क पड़ता है।
राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा से लोगों के मुद्दे उठा रहे हैं, उनको लग रहा है कि उसकी वजह से जनता उनकी तरफ बढ़ेगी। वो कह रहे हैं अडानी का मुद्दा जिस पर पीएम की चुप्पी, वहाँ से लेकर बीबीसी रेड्स आप एक्सपंज कर रहे हैं राहुल गांधी को, क्या विपक्ष की आवाज को आप दबाते हैं, डिसेंट की आवाज को देश में दबाते हैं? जिसके बाद आप लोग अपने प्रश्न तैयार रखिएगा।
देखिए, जो जो बातें हमारे विपक्षी मित्रों ने उठाई, सबसे बड़ा अंतर जानते क्या है मोदी जी के पक्ष में?
हाँ,
क्रेडिबिलिटी। और विपक्ष के साथ सबसे बड़ी समस्या है क्रेडिबिलिटी, विश्वसनीयता। मैं ईमानदारी से पूछना चाहता हूं, अभी बहुत बड़ा बड़ा भाषण घनश्याम जी ने दिया। उत्तर प्रदेश में पिछले 30-32 वर्षों में 12 साल हम सत्ता में रहे और करीब बारह तेरह साल ये सत्ता में रहे, और जब राष्ट्रपति शासन लगा था तो उस जमाने में भी इन लोग सपोर्ट में कितनी इंडस्ट्री लाए थे बताइए। हम तो बता रहे हैं, ब्रह्मोस की भी इंडस्ट्री आई है, सैमसंग की भी इंडस्ट्री आई है, यूपी में डिफेंस कॉरिडोर बन रहा है, सात एयरपोर्ट बने, बताइए उनके जमाने में क्या था? अदालतों में बम फट जाते थे और उसके बाद उनके विड्रॉ किए जाते थे केसेस। अब सोचिए, इसलिए हम कह रहे हैं जो क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी की बात है। अब जो ये कहते हैं, इसकी भी बात बताना चाहते हैं, बहुत अच्छी बात आपने कही। अडानी समूह को पिछले छह महीने में सबसे बड़ा प्रोजेक्ट कहां मिला है बोलिए?
सबसे बड़ा प्रोजेक्ट कहां मिला है?
बोलिए ना आप बोलिए।
राजस्थान ने मिला है, साठ हजार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट है और सैकड़ों एकड़ जमीन दी है। किसने? अशोक गहलोत ने। अशोक गहलोत ने दी है, ठीक है। अब देखिए उसके बाद, उसके बाद उन्होंने सबसे बड़ा माइंस का प्रोजेक्ट कहां मिला है? छत्तीसगढ़ में, वो दिया है भूपेश बघेल जी ने। उसके बाद पोर्ट में सबसे बड़ा प्रोजेक्ट कहां मिला? महाविकास अघाड़ी की सरकार में, जिसमें ये शामिल थे, ठीक है। ये ऐसे ही दिखाते रहेंगे। और फिर उसके बाद केरल में इनको मिला है पोर्ट का प्रोजेक्ट। तो अगर आप देखें तो मैं पूछना चाहता हूं मेरे भाई, अगर मान लीजिए गलत है, जो कुछ आपने लिखा है सही है ना?
हाँ पढ़ो, पढ़ लीजिए।
नहीं नहीं सही है ना? नहीं, मौनी बाबा तो आप बने हुए हैं भाई, मौनी बाबा आप बने हुए हैं और आपके दो दो प्रधानमंत्री थे।
हाँ पढ़ लीजिए ना, अरे पढ़ लीजिए, अरे पढ़िए। हाँ
अच्छा चलिए मान लिया, तो कैंसिल क्यों नहीं कर रहे हो भाई? बोलिए, कैंसिल क्यों नहीं कर रहे हैं?
ये ये पढ़िए ना, ये पढ़िए ना।
अरे भाई मैं तो कह रहा हूं रिश्ता बताइए ना।
अभी आपका हो गया हो तो मैं उत्तर देता हूं ना।
अब आप ये बताइएगा कि आप कैंसिल कर रहे हैं।
आ, इनका इनका हो जाए तो मैं उत्तर देता
अब मैं आपको बताता हूं, आप नहीं, नहीं सुनिए, पूरी बात कर लेते हैं, पूरी बात।
हूं। हाँ
अच्छा ये बताइए, पहला प्रोजेक्ट अडानी को कब मिला था?
ये रिश्ता क्या कहलाता है?
राज, अरे सुनिए, रिश्ता मैं बता रहा हूं, अरे मैं बता रहा हूं ना, अरे रिश्ता तो इन्होंने मोबिट भी बना दिया था।
ये रिश्ता क्या कहलाता है? अरे ये रिश्ता क्या कहलाता है वो बोलिए ना।
नहीं नहीं, रिश्ता तो इन्होंने मोबिट भी बना दिया था। हाँ रिश्ता हम बताते हैं क्या कहलाता है।
अरे म्यूट क्यों है?
अरे भाई हम तो म्यूट आप हैं इस समय।
अरे म्यूट क्यों है?
अरे भाई आप इस समय म्यूट हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूं।
अरे देश की लूट हो रही है और मोदी जी म्यूट है।
अरे देश की लूट तो वो होती है, मैं आपको बताना चाहता हूं, सुनिए, जिस जमाने में मारुति थी जिसका ओनर गांधी परिवार था, सारे बजट में हजार सीसी से कम की सिर्फ कारों को छूट मिलती थी क्योंकि आठ सौ सीसी की मारुति होती थी।
कमाल है, देश की लूट हो रही है। हाँ।
बोलिए देश की लूट थी कि नहीं?